साल 2018 में प्रदीप ने पहली बार UPSC की परिक्षा दी थी, जिसमें उन्होंने All India में 93 रैंक हासिल की थी, हलाकि उनका चायन IS के लिए नहीं हो सका था IS के पद से प्रदीप मात्र एक रैंक से पीछे रह गए थे ऐसे में प्रदीप का चायन Appointment Indian Revenue Service यानी IRS में हो गया, साल 2018 में UPSC क्लियर हो गया, लेकिन वहां IS बनने से सिर्फ एक रैंक से चूग गए और IPS बनने के लिए वह फिजिकली फिट नहीं थे, इसलिए उनको Revenue Service चोईन करना पड़ा बाद में Service के दुरान उन्होंने चुट्टी लेकर दुबारा तयारी शुरू कर दी और इस बार उन्होंने All India Rank 26 हासिल की, जसके बाद उनका चैन IS Officer के लिए हुआ और आखिर प्रदीप ने अपना सपना पूरा कर लिया